हलो स्टोडेंट आपका सौगत है हमारे यूट्यूब चैनल आरपी पब्लिक स्कूल जोगी ठेर सीविगन बरेलिम है देखिए जैसा कि हम आपके लिए लगातार वीडियो बना रहे हैं और निर्देशां की जामती आपका चैप्टर चल रहा है तो यहाँ पर मैंने exercise 7.2 चल रही है बिटा उसमें मैंने question कहीं बता दिये थे तो इस book से मैं पढ़ा रहा हूँ जो की विद्या की book है आपको पता है तो यहाँ पर मैंने 5 question बता दिये थे इस exercise 7.2 के 5 question तक बता दिये थे अब हम आपके लिए छटा question कराएंगे और छटा question जो होने वाला है बहुत important है तो देखें हम छटा question आपके लिए पढ़ा रहे हैं छटा question क्या कहता है यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से यह जो बना हुआ है एक school में खेल कूद आयोजित करने के लिए एक आयताकार मैदान है और आयताकार मैदान इस तरीके से है बना हुआ आप देख सकते हैं इसमें इसमें दो लड़कियां है एक मोहिनी है और एक सीमा है एक मोहिनी जो है दूसरी पंक्ती में है दूसरी पंक्ती में यहाँ पर दिखाया गया है और गमले रखे गए हैं तो गमले देखे दांस से मैं बता देता हूँ आपके लिए गमले इस तरीके से रखे गए है, यहाँ पर जो है, दूसरे यहाँ पर दूसरे बिंदु पर जो लड़की है, उसका नाम है मोहनी, नाम है इसका मोहनी, मैं आपको बता देता हूँ, मोहनी नाम है इसका और यह जो है यहाँ पर बना है और यह एक मीटर की दूरी पर गमले रखे गए है और कितने गमले रखे गए है सो गमले रखे गए एक मीटर की दूरी पर गमले रखे गए है सो गमले एक एक मीटर की दूरी पर रखे गए है यह आपका चित्र में दिखाए गया है तो मोहिनी दूसरी प्रंक्ती में AD का यानि यह जो AD है भाग इसका एक बटे चार चलती है यहाँ पर मोहिनी है और आठमे नमबर पर आठमे नमबर पर जो है वो सीमा है आठमे नमबर पर है सीमा यहाँ पर सीमा और ये जो दूरी चलती है वो एक बटे पांच चलती है यानि इनकी जो दूरी चली जाती है वो एक बटे चार एडी पर चली जाती है और इनकी जो दूरी चली जाती है वो एक बटे पांच एडी पर चली जाती है AD का मतलब यह बाली, इदर, सामने, सामने तो हम इनके बीच की पहले यहां पर यह बताया गया है कि यह लोग जंडा लगाने जाते हैं तो एक यहां पर पहुंसता है, एक यहां पर पहुंसता है तो यह कितनी दूरी पर जंडा होंगे और इनके बीच की दूरी क्या होगी यह आपको बताना है तो देखें सबसे पहले हम सवाल को शुरू करते हैं ध्यान से देखेंगे मोहिनी एक बटे चार भाग चलती है जबकि सीमा एक बटे पांच भाग चलती है बाई पर तब आप देखें यहाँ पर अगर मैं बात करूँ मोहिनी की मोहिनी की वाई एक्ष पर वाई एक्ष पर चली गई दूरी चली गई दूरी तो वाई एक्ष पर चली गई दूरी कितनी है तो हम यहाँ पर लिख देते हैं y x पर चली गए दूरी देखो एक पटे 4 और उसका एक पटे 4 ad का यानी ad में 100 meter की गंबले लगें बनाए 1 meter पी जो गंबले लगें उनकी दूरी total कितनी हो जाएगी total 100 meter कितना 100 meter तो एक पटे 4 का 100 meter निकालेंगे यहाँ पर 100 meter लिख लेंगे तो 4 से काट दो इसको 4 दो नी 8 दो बचा 4 पंजबिस है नी 25 meter तो यहाँ पर दूरी निकल के आगई यह 25 meter चलेगी कौन? मोहिनी तो जब 25 meter चलेगी और इसके x axis पर दूरी है 2 तो इसका coordinate हो जाएगा 2,25 यह हो जाएगा मोहिनी के निर्देशान ठीक है? अब इसके बाद हमाँ सीमा के निकालना है तो सीमा के भी लिखेंगे? सीमा की yh पर चली गई दूरी yh पर चली गई दूरी सीमा की निकालेंगे तो एक बटे 5 चलती है 100 meter का तो 100 एक बटे 5 से गुणा करते हैंगे 5,20 यह हम 100 हो गया तो यानि 20 meter आ गई तो इसके जो सीमा x axis पर कितना चलती है? 8 तो इसलिए हम लिखेंगे निर्देशांग क्या हो जाएंगे? तो हो जाएगा आपके लिए 8 x axis पर चली गई दूरी है और यहाँ पर y axis पर चली गई दूरी है 20 8,20 हो गया अब हमें क्या करना है? अब हमें इनके बीच की मद्दे दूरी निकाल ली है यानि इनके बीच की जो दूरी होगी वो आधी दूरी निकाल ली है आटविंदु यहाँ पर निर्देशांग के x, 두 जानते हो इनके बीच की मद्दे दूरी कैसा निकालते हैं तो हम लिखते हैं आपर बीच मद्दे बिंदु क्या निकालेंगे? मद्दे बिंदू तो मद्दे बिंदू का फार्मूला होता है x1 प्लस x2 बटे में दो कामा y1 प्लस y2 बटे में दो ये होता है तो इसको करेंगे देखे दान से हम कोडिनेट लिख लेते हैं पहले का हाथ 2,25 दूसरे का हाथ के लिए 8,20 अब इसको x1 मानेंगे इसको y1 इसको x2 मानेंगे और इसको y2 अब क्या करेंगे अब simple है इसमें रखनेंगे और मान निकालनेंगे तो x1 का माने 2 और प्लस x2 का माने 8 बटे में दो कॉमा ऐसा ही 25 प्लस 20 बटे में दो तो अब निकाल लो 8,2,10 का 10 हो गया और बटे में 2 25 विस यहां पर हो गया 45 बटे में 2 यह हो गया तो 10 बटे 2 का मतलब है 5 और यहां पर 2 से काट तो इसको 2 दूनि 4 या 45 बटे 2 ही लिख दो कोई दिक्कत है नहीं 45 बटे 2 यह हमारा अंसर हो जाएगा एक अंसर यह हो गया कि इनके बीच के मद्द विंदू के निर्दे सांग जो होंगे वो यह होंगे यहाँ पर एक्स कोमा बाई यानि पांच कोमा पैतालिस बटे में दो यह अब इनके बीच की दूरी भी निकाली है बीच की दूरी कितनी होगी, तो बीच की दूरी भी मैं निकालना हो, देखे दान से, क्या होता है बीच की दूरी में, यानि हम लिखेंगे बीच की दूरी, बीच की दूरी, रूट के अंदर, एक्स टू मैंनस एक्स वन, एक्स टू का माने आट मैंनस एक्स वन का माने दो, आट मैंनस दो का स्क्वार, और फिर है वाई टू मैंनस वाई वन, वाई टू का माने बीच, और मैंनस वाई वन का माने पच्चिस का होल स्क्वार, तो यहां हो जाएगा आप शेपाच गारा के एक, आसे लगा एक, तीन दू पाँच और एक छेए, 61, रूट 61 इसकी जुग है, दूरी आजाएगी, तो यही आपका अंसर हो जागा, यह किये, मद्दे बंदू कर निर्दे सांग, और यह दूरी, ठीक है न, तो यह आप समझ लिजे, यह आपका अंसर हो कॉमा 10, और 6, माइनस 8, को जोडने वाले रेखाखंड को बिंदू, माइनस 1, 6 किस अनुपात में विवाजित करेगा, यह जोडने वाले बिंदू है, इसको माइनस 1, 6, यह बिंदू है, और किस अनुपात में विवाजित करेगा, यह आपको पता करना है, तो आप यह कैसे निकालेंगे जैसे एनुपात का होता है, देखें, M की गुणाद 6 से होगी, तो 6M हो जाएगा, और N की गुणाद 3 से होगी, तो माइनस का 3N हो जाएगा, और बटे में M प्लस N, पहला कोडिनेट क्या दिया गा, माइनस 1, तो इसके बराबर हो जाएगा, माइनस 1 के, equation number 1, इसी तरीके से, M की गुणाद 8 से हो जाएगी, माइनस 8 से, तो माइनस का 8 M, माइनस का 8 M, और और ये N की गुणाद जाएगी 10 से, तो 10 N, और बटे में M प्लस N, समीकर्ण अब यहाँ पर बराबर में 6 रहेगा, 2, अब क्या करेंगे, अब बेटा ये करना है, आपके लि तो हम पहले समीकर्ण को रख देते हैं, ठीक है, तो पहले समीकर्ण को यहाँ पर रख देंगे, तो आप देखें क्या हो जागा, 6 M, माइनस 3 N, और बटे में M, प्लस N, बराबर में माइनस 1, गुणाद जाएगी, तो माइनस का 8 M, और यहाँ पर इसको स्वाल कर लेंगे, 6M-3N बराबर में-1 की गुणा हो जाएगी तो माइनस का M और माइनस का N हो जाएगा तो 6M ये माइनस का M इधर ले आओ प्लस का M हो जाएगा और बराबर में माइनस का N हो ये 3N उदर चला जाएगा तो प्लस का 3N हो जाएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं आप यह आगया 6M और M कितना आगया 7M बराबर में यह आपके लिए प्लस का 3N आगया और माइनस का N था ही था 3 में से N में से 1N चला जाएगा तो बचेगा 2N और M यहीं रखेंगे N को नीचे ले आएगे M upon N बराबर 2 upon 7 यह आपका अनुपाद हो जाएगा यानि M अनुपाद N लिख सकते हो आप 2 अनुपाद साथ यह आपका जाएगा अगला सवाल क्या है आप पर हम आपके लिए बताते हैं आठमा सवाल देखिए आठमा सवाल यह है कि यह अनुपाद गयाद करिए जिसमें बिंदू A है 1,-5 और B बिंदू है 1,-4,5 यह है अब आप क्या करना है रेखाकंड X अक्ष से बिवाजित होता है अगर यह रेखाकंड X अक्ष से बिवाजित होगा इसका मतलब X कोडिनेट तो होगा लेकिन Y कोडिनेट क्या होगा 0 Y कोडिनेट 0 होगा तो हमें यहाँ पर निकालना है कि यह किस अनुपाद में बिवाजित करेगा तो अगर हमने इसका अनुपाद माल लिया M अनुपाद N में बिवाजित करता है M अनुपाद N में बिवाजित करता है तो उसका निकाल लेंगे coordinate कैसे निकाल लेंगे देखे दान से पहले हम यहाँ पर देखे आप x वाला है x वाले के साथ लिखते है m into minus 4 तो minus 4 m और n की 1 से तो 1 n बटे में m plus n बराबर x यह आ जाएगा समी का number 1 किसी तरीका से 0 वाले के लिए करेंगे m into 5 तो 5m और n की गुणा minus 5 से तो minus का 5n बटे में m plus n बराबर 0 अब आप यह सोच रहे होंगा कि क्या हम पहले समी करंड से मान निकाल सकते हैं अनुपाद निकाल सकते हैं क्या लिखा है 5m minus 5n और बटे में m plus n बराबर में 0 तो यहां जाएगा 5m minus का 5n और यह cross multiply कर जाएगा 0 के साथ तो 0 गुणे m plus n तो यहां पर हो जाएगा 5m minus 5n और बराबर यह हो जाएगा 0 तो यहां लिखते हैंगे 5m बराबर 5n तो यहां पर आप देखे पांच जो है वो ऐसे रहेगा यहां पर और आप ऐसा करिए m और n को इदर ले आएगे m upon n बराबर 5 और यह 5 को नीचे ले जाओ तो 5 से 5 के अंसल हो गया 1 1 बचा यानि m upon n बराबर 1 upon 1 यह लिख सकते हैं m upon n बराबर 1 upon 1 तो यह आपका अंसर हो गया आपके लिए 1 upon 1 में यह भी बज़ित करेगा यानि इसका अनुपात आगया 1 upon 1 तो यह आपका अंसर हो गया तो आपने देखा यहां पर आपके लिए यह दोनों कोश्टन बहुत important हैं जिसमें से question number 6 very important है आपके लिए तो यहां पर आप देखिए कि आपके लिए series में question चलने हैं बुक से चलने है question और daily की daily आपको video मिल लएए हमारी और इसी तरीके से आपको मिलती रहेगी और इसी तरीके से आप वीडियो को देखते रहेंगे thank you for watching this video